वो कहते हैं ना कि हर किसी की अपनी कहानी होती है लेकिन ये कोई ने कहता कि जब तक उस कहानी में काम्यापी का तड़का ना हो तब तक कोई उसे सुनना नहीं चाहता इसी बात पे मैं हमारे टीम से जुड़े हुए एक किस्से के बारे में बताना चाहता हूँ काफी पुराना किस्सा है 2017 की जब हमने अपना YouTube चैनल शुरू किया था तब काफी उच्छा थी और खुशी इस बात की थी कि कितना मज़ा आएगा हम वीडियो बनाएंगे लोग देखेंगे और हमें उसके पैसे मिलेंगे एश ही एश होगा तो हमने चैनल शुरू कर दिया वीडियो डालने लगे अब हमारे सामने 10,000 व्यूज का पहाड था जब तक हम 10,000 व्यूज पूरे नहीं करते तब तक एक पैसा नहीं आने वाला था तो ऐसे तैसे करके हमने 10,000 का आकड़ा पूरा किया और चैनल को डाल दिया यूटूब रिव्यू के अंडर तो उसी हफते खबर आती है कि भया आपका पुराना स्किम रद हो चुका है और वो जो 10,000 का था वो नहीं चलेगा अभी तो आगे से आपको 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 वाच टाइम पूरा करना पड़ेगा वो भी एक साल के दर्मिया तो लो सारे उत्सा पे मानो किसी ने पानी फिर दिया ये जो नया पहाड था वो तो माउंट एवरेश जितना बड़ा निकला अपने पुराने पहाड के मुकाबले फिर क्या एक दिन दो दिन चार दिन उदास थे हम लेकिन फिर हमने खाँ चलो कोई बात नहीं वेसे भी हमें मजा तो आई रहे और कुछ ना कुछ नया तो सीखी रहे तो ये सिल्सला चालू ही रखते है और ऐसे हफ़ते हफ़ते हम वीडियो डालते रहे और उसे बैतर बनाने के तरीके सीखते गए और आज जब मैं पीछे मुड के देखता हूं तो ये सोचके मुझे बहुत कुशी होती है कि हमने वीडियो डालना बंद नहीं किया और अगर बंद किया होता तो शायद आज जो जंद लोग वीडियो देखके खुश होते है वो भी शायद नहीं होता तो ये सब बताने का मेरा मकसद ये है कि जब तक आपके जिंदगी में वो काम्याबी का तड़का नहीं लगता तब तक तो थमना नहीं है और मानो जब लग जाये तब जिनोंने मदद किया था उनको तो कतई नहीं भूलना है वरना ऐसा पिटोगे कि कोई नहीं बचावाएगा आपको याद दिला दू ये जो आपने सुना ये तो एक छोटा सा तुकडा था हमारे बहुत सारी कहानियों में से अगर आपको हमारी बाकी कहानिया सुनना या देखना है तो इस वीडियो ओडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक्स मिल जाएंगे तब तक की लिए अलवीदा चाहता हूँ मैं हूँ कुनाल राज और आप सुन रहे थे बस पांच मिनिट त्री वाइनस एक्सप्रेस की और से